To PSCADDA। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारतीय सेना ने आजादी के बाद का सबसे बड़ा जो है लॉजिस्टिक ऑपरेशन यहाँ पर इसकी शुरुआत कर दी है और यहाँ पर हमारी जो भारतीय सेना है वह LAC पर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के यहाँ पर अब तैयार हो चुकी है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी भारत और चाइना के बीच में सीमा को लेकर जो है तनाव जारी है और नियर जो पेंगोंग लेक है यहाँ पर जो पूरी लद्दाख का ये वाला जो हिस्सा है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, इसके यहाँ पर बहुत समस्या यहाँ पर भारत और चाइना के बीच अभी गतिरोध जारी है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो आप सभी जानते हैं कि फिंगर 4, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर बहुत सारी जो ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की लाइन है तो यहाँ पर फिंगर 1 से लेकर फिंगर 8 तक अलग अलग जो पहाड़ियां हैं उसमें फिंगर 4 के समीप यहाँ पर भारत की सेना और चाइना की जो पीपल लिबरेशन आर्मी है उन दोनों के बीच यहाँ पर बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर समस्या अभी तक बनी हुई है और ये काफी महीनों से जारी है। अभी तक जो है यहाँ पर भारत और चाइना की जो है कमांडर स्तर तक की जो वार्ता आयोजित की जा चुकी है, परंतु अभी तक जो है किसी प्रकार का कोई यहाँ पर स्टैंड ऑफ की जो है न्यूज सामने नहीं आई है। और अभी भी भारत की सेना और चाइना की जो सेना है दोनों ही अपने अपनी जो है यहाँ पर इलाके को कवर करने का प्रयास कर रहे हैं और अभी भी वह डटे हुए हैं इसी लिए ताकि जो है दूसरे देश की जो सेना है उनके इलाके को कब्जा नहीं पाए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो नवभारत टाइम्स का आर्टिकल है कि चीन ने तनाव के बीच LAC line of actual control के पास सर्दियों के लिए सेना तैयार कर दी है और आजादी के बाद का यह सबसे बड़ा लॉजिस्टिक ऑपरेशन है। डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, आखिर यह क्या है और क्यों किया जा रहा है भारतीय सेना के द्वारा लद्दाख के पूर्वी वाले हिस्से में, और यहाँ पर आप बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप हमारी जो क्लास से संबंधित नोटिफिकेशन के लिए PSCADDA Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा और अगर आप YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और ज्यादातर हमारी जो न्यूज है या फिर नोटिफिकेशन है इनको पाने के लिए आप हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक के पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आप हमारा एमपीपीएससी कोर्स परचेज कर सकते हैं pscadda.com website पर जाकर, और आप इसके लिए जो है फ्री डेमो वीडियोस भी विजिट कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे इन नंबर्स पर संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें कि आखिर ये खबर क्या है। देखिए, लॉजिस्टिक ऑपरेशन नाम से ऐसा लगता है कि कोई ना कोई जो है यहाँ पर मिशन की जो है भारतीय सेना ने शुरुआत कर दी। देखिए, सिंपल वे में अगर हम समझे तो यहाँ पर सिर्फ एक हम कहें कि नॉर्मल सिंपल वे में जो तैयारी की जाती है सेना के द्वारा रहने के लिए वही यहाँ पर की जा रही है। जैसा कि आप सभी जान चुके हैं कि जो वास्तविक नियंत्रण रेखा है line of actual control LAC, इस पर क्या है मई माह से ही जो है भारत और चाइना के बीच बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर यहाँ पर तनाव बना हुआ है, गतिरोध जारी है और इसी दौरान जो है बहुत सारी जो है बड़े पैमाने तक जो है स्तर पर यहाँ पर चर्चा की जा चुकी है, चाहे भारत के विदेश मंत्री हो, चाइना के विदेश मंत्री हो, और बहुत सारी जो है बैठकें भी यहाँ पर आयोजित हो चुकी हैं। परंतु अभी तक किसी प्रकार का कोई यहाँ पर निर्णय सामने नहीं आया है। न तो चाइना की पीपल लिबरेशन आर्मी ने अपने पैरों को पीछे हटाया है और न ही भारतीय सेना जो है पीछे हटना चाहेगी, ठीक है, क्योंकि भारत के अकॉर्डिंग जो हमारा हिस्सा है वो ऑब्वियसली भारत का ही क्षेत्र है, लद्दाख के पास वाला, ठीक है। तो यहाँ पर भारतीय सेना जो है इन्होंने लद्दाख के पूर्वी वाले हिस्से में सर्दियों में, ठीक है, यहाँ पर तैनाती की तैयारी करना शुरू कर दी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी जो है सितंबर का मंथ जो है एंड होने वाला है और अक्टूबर के बाद यहाँ पर ठंड की जो है बढ़ने वाली है। तो ठंड के समय जो है यहाँ पर सर्दियों के समय काफी ज्यादा जो है ठंड होने की वजह से यहाँ पर भारतीय जो सेना है वो अपने यहाँ पर डटे रहने के लिए अपनी जो पूरी तैयारी है उसको करने के लिए उन्होंने ये जो लॉजिस्टिक ऑपरेशन है इसको यहाँ पर शुरू कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इनके एक अधिकारी है उनका कहना है कि अब तक का यह जो है सबसे बड़ा लॉजिस्टिक ऑपरेशन है आजादी के बाद का, जिसे लद्दाख में आजादी के बाद यहाँ पर लागू किया गया है। देखिए लॉजिस्टिक ऑपरेशन का मतलब क्या है, यहाँ पर अगर हम देखें तो कुछ नहीं, लॉजिस्टिक ऑपरेशन का सिर्फ इतना सा मीनिंग होता है कि ये जो ऑपरेशन है ये अपने सबसे बड़े जो है सैन्य रसद ऑपरेशन, रसद ऑपरेशन का मतलब होता है यहाँ पर जिस प्रकार से हमें रहने के लिए कुछ आवश्यक चीजों की जो है आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से जो सैनिक होते हैं उनको भी इन बॉर्डर के पास समीप रहने के लिए उनको कुछ रसद सामग्री की आवश्यकता होती है। जैसे रसद सामग्री में भोजन, पानी या फिर उनके लिए जो है उपयोगी वस्तुएं जैसे कि कपड़े भी इसमें सम्मिलित होते हैं। तो जो भी आवश्यक वस्तुएं सेनाओं को दी जाती हैं वही क्या कहलाती हैं, सैन्य रसद सामग्री। तो ये जो लॉजिस्टिक ऑपरेशन का मतलब क्या होता है, सैन्य रसद ऑपरेशन से है। और यहाँ पर अगर सैन्य ऑपरेशन रसद की बात करें तो यहाँ पर भारतीय सेना ने पूर्वी लद्दाख में जो बड़े ऊंचाई वाले इलाके हैं उन क्षेत्रों में लगभग 4 महीनों की जो भयानक वक्त जो सर्दी है ये पड़ने वाली है। तो इससे निपटने के लिए यहाँ पर जैसे कि टैंक, भारी हथियार, गोला बारूद, ईंधन, भोजन और आवश्यक जरूरत की जो है चीजें, इन सभी की यहाँ पर आपूर्ति करना शुरू कर दी है, ठीक है। भारत की जो उत्तरी कमान की कोर सर्विस, ठीक है, कोर सर्विस जो आर्मी है भारत की, उन्होंने यहाँ पर पूरी जो है व्यवस्था सैनिकों के रहने की, खाने पीने की, इसके अलावा हथियार की, गोला बारूद और विशेषकर जो टैंक है, ठीक है, जो यहाँ पर संभावना है कि सर्दियों में अगर यहाँ पर सैनिक रहेंगे तो हो सकता है कि इस दौरान अगर चीन ने किसी फायदे का यहाँ पर उठाकर अगर आक्रमण कर दिया तो यहाँ पर जो भारतीय सेना है अगर उसके पास जरूरी सामान रहेंगे, रसद सामग्री उनके पास रहेगी, तो पूर्ण रूप से यहाँ पर हमारी जो सेना है वह डटी रहेगी और यहाँ पर किसी प्रकार से जो चाइना है वह अपना जो है हस्तक्षेप नहीं कर पाएगा। तो इसलिए यहाँ पर ये पूर्ण रूप से तैयारी की जा रही है लॉजिस्टिक ऑपरेशन के रूप में। और यहाँ पर जो सेना है हमारी भारतीय indian army वह पूर्ण रूप से तैयार हो चुकी है और यहाँ पर पूरी सर्दियां यहाँ पर ये बिताएंगी, ठीक है। तो अगर हम देखें यहाँ पर तो विशेषकर कौन सा वाला जो है रीजन है, देखिए यहाँ पर जो अभी भारत और चाइना के बीच जो डिस्प्यूट चल रहा है वो चल रहा है पेंगोंग सो लेक के समीप। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो पूरा हिस्सा है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, हिमालय है। अब यहाँ पर हिमालय है तो आप सभी जानते हैं कि हिमालय ऑलरेडी जो है ठंडा वाला क्षेत्र है और यहाँ पर अगर हम देखें तो अभी भारत में जो सर्दियों का मौसम चालू होने वाला है तो यहाँ पर जो इसका टेम्परेचर है वह बहुत ज्यादा जो है नीचे चला जाता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये पूरा इस प्रकार से पेंगोंग सो के पास जब यहाँ पर सैनिक रहेंगे तो यहाँ पर रहने के लिए उनको कपड़े, फिर ठंडे गर्म कपड़े के साथ साथ यहाँ पर जूते, इसके अलावा यहाँ पर खाने की व्यवस्था इत्यादि जो है बहुत सारी सामग्री की आवश्यकता लगेगी ताकि यहाँ पर वे सर्वाइव कर पाए। और अगर किसी कारणवश चाइना ने अगर उन पर अटैक कर दिया तो यहाँ पर पूर्ण रूप से उनके पास हथियार भी मौजूद रहे और यहाँ पर वह रह सके। तो 4 महीनों के लिए ये तैयारी की जा रही है भारतीय सेना के द्वारा। और अगर हम देखें कि ऐसा यहाँ पर क्यों हो रहा है तो देखिए कि यहाँ पर जो सर्दी होती है वो बहुत ज्यादा जो है टफ होती है, ठीक है, हाड़ कपाने वाली जो है सर्दी होती है। देखिए यहाँ का जो तापमान है अक्टूबर से लेकर जनवरी, इन 4 महीनों में तापमान 0 से लेकर 5 से लेकर 0 से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस तक। देखिए यहाँ पर जो पूरा हिमालय वाला जो रीजन है इसमें यहाँ पर जो टेम्परेचर है वह अक्टूबर से लेकर जनवरी तक लगभग -40 से लेकर -50 तक जो है डिग्री सेल्सियस तापमान यहाँ पर गिर जाता है। तो अब इतना जब माइनस में टेम्परेचर होगा तो यहाँ पर वैसे ही रहना मुश्किल है और इसी के लिए यहाँ पर पूर्ण रूप से ये तैयारी की जा रही है। अब इस लॉजिस्टिक ऑपरेशन के तहत क्या हो रहा है कि सेना ने बड़ी संख्या में कपड़े, टेंट, खाद्य सामग्री, संचार उपकरण अपने लिए पूर्ण व्यवस्था की गई है। इसके अलावा जो यहाँ पर वाहन होंगे उनके लिए ईंधन की आवश्यकता होगी, हीटर, ठीक है, गर्मी पाने के लिए हीटर की व्यवस्था। इसके अलावा बहुत सारे अन्य सामानों को 15,000 से लेकर 16,000 फीट की जो ऊंचाई है, ठीक है, इस ऊंचाई पर यहाँ पर पहुंचाया गया है। क्योंकि ये जो पूरा क्षेत्र है पेंगोंग सो के पास फिंगर 4 के समीप वाला इलाका, ठीक है, यहाँ पर लगभग ये 15,000 से लेकर 16,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। इसीलिए इन सभी जो सामग्री को पहुंचाने के लिए ही यहाँ पर ये लॉजिस्टिक ऑपरेशन को भारतीय सेना और यहाँ पर भारतीय इंडियन एयरफोर्स के माध्यम से यहाँ पर पूरा किया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर इसीलिए किया जा रहा है कि किसी भी अगर चीनी दुस्साहस से निपटने के लिए भारत ने पूर्वी लद्दाख में इसके अलावा 3 अतिरिक्त सेना प्रभागों की भी तैनाती की है, यानी कि इसके अलग से स्पेशली जो है डिवीजन यहाँ पर बना दिए गए हैं ताकि अगर कोई समस्या आती है तो पूर्वी लद्दाख वाले हिस्से में ये स्पेशल रूप से कार्य कर सके। तो यहाँ पर पूरी व्यवस्था की जा रही है। अगर हम देखें तो यहाँ पर बहुत सारे जो है बाहरी देशों से भी कुछ चीजें मंगाई गई हैं, जैसे यूरोप के कुछ देशों से सर्दियों के कपड़े, गियर इस प्रकार के यहाँ पर आयात किए गए हैं, ठीक है। और ये सभी जो है सैनिकों को पहले ही उनकी आपूर्ति की जा चुकी है। इसके अलावा अगर हम देखें तो ये सभी जो व्यवस्था है उसमें भारतीय वायुसेना का C-130 से जे सुपर हरक्यूलिस विमान और G-17 globe master सहित भारतीय वायुसेना के लगभग सभी विमानों और हेलीकॉप्टरों, इन सभी का उपयोग क्षेत्र में हजारों टन भोजन, ईंधन और अन्य उपकरणों के लिए परिवहन के लिए यहाँ पर इनका उपयोग किया जा चुका है। तो इस प्रकार से इंडियन आर्मी साथ में जो है इंडियन एयरफोर्स, इन सभी की जो है सहभागिता के कारण यहाँ पर ये जो लॉजिस्टिक ऑपरेशन है इसको पूरा किया जा चुका है।
तो यहाँ पर अगर हम देखें तो लद्दाख में ऑलरेडी T-19 tank और T-72 जो है टैंक यहाँ पर इनको डिप्लॉय कर दिया गया है। अभी अभी जो है यहाँ पर खबर भी आ चुकी है कि पूर्वी लद्दाख में हजारों मील में जो फैली घाटी में भारतीय सेना के T-19 tank, ठीक है, इसको भीष्म नाम से भी पुकारा जाता है। तो यहाँ पर इन टैंकों के अलावा BMP, ठीक है, इन्फेंट्री टैंक है ये BMP second, और इनकी जो खासियत है ये है कि ये -40 जो है डिग्री सेल्सियस के तापमान में भी यहाँ पर अपना जो है पूर्ण रूप से जो संचालित है वह हो सकते हैं। तो इस प्रकार के ये जो टैंक है यहाँ पर पूरे लद्दाख के हिस्से में ऑलरेडी डिप्लॉय कर चुके हैं और ये हुकार भर रहे हैं। जरूरत पड़ने पर कुछ ही मिनटों में ये क्या कर सकते हैं, चीन की सरहद में घुसकर उसके ठिकानों को नेस्तानाबूद कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एशियन न्यूज जो है इंटरनेशनल का आर्टिकल है कि यहाँ पर जो है T-19 tank जो भीष्म टैंक है इसको इंडियन आर्मी ने डिप्लॉय कर दिया है और पूर्वी लद्दाख वाले क्षेत्र में, ठीक है। यहाँ पर अगर हम देखें तो इस T-19 Bhishma tank की आखिर ताकत कितनी है, क्षमता कितनी है, तो इसी प्रकार से इनमें क्या होता है कि मिसाइल हमले को रोकने वाला जो है इसमें कवच है। इसके अलावा इसमें शक्तिशाली 1000 हॉर्स पावर का इंजन है जो एक बार में 550 किलोमीटर की जो है दूरी तक तय करने की क्षमता रखता है। और इस टैंक का वजन 48 टन ही है, इसलिए यह दुनिया के हल्के टैंकों में शुमार है और दिन हो या रात यह दुनिया दुश्मन से लड़ने की जो है क्षमता रखता है। तो इस प्रकार से इसकी जो खूबियां हैं, इसी प्रकार T-72 tank और यहाँ पर जो BMP-2 infantry tank है, ये सभी जो है इस प्रकार के टैंक है जो यहाँ पर बड़े जो है ऊंचाई वाले क्षेत्रों में और ठंडे वाले क्षेत्रों में यहाँ पर अच्छी तरीके से कार्य कर सकते हैं। तो इनकी जो है अच्छी क्षमता होने की वजह से इनको डिप्लॉय किया गया है ताकि अगर चीन के साथ कोई यहाँ पर वॉर हो जाती है, युद्ध हो जाता है, तो यहाँ पर ये कुछ स्थिति को संभाल पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारी जो भारतीय सेना का स्टंट है वो बहुत ही हाई अलर्ट पर रखी गई है। भारतीय सेना ने सर्दियों के इन मौसम में पूरी लद्दाख में सभी प्रमुख क्षेत्रों में सैनिकों की अपनी मौजूदा ताकत को बनाए रखने का फैसला किया जा चुका है और चीन के साथ सीमा रेखा के जल्द समाधान का कोई संकेत ऐसा नहीं मिल पा रहा है। भारतीय वायुसेना जो है हमारी, इन्होंने भी LAC के साथ आगे की जो हवाई ठिकानों इनमें हाई अलर्ट पर रहने का फैसला किया है। तो यहाँ पर इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स जो है यहाँ पर पूर्ण रूप से हाई अलर्ट पर रखी गई है इंडिया के द्वारा, ताकि जो है किसी प्रकार की कोई समस्या यहाँ पर ना आ पाए और जो सीमा गतिरोध चल रहा है इसको शांतिपूर्वक यहाँ पर निपटाया जा सके चीन की तरफ से, ठीक है। परंतु अगर हम चीन की तरफ से देखें तो चाइना का जो स्टंट है, चाइना भी यहाँ पर पीछे हटना नहीं चाहता है। सर्दियों के मौसम में वह भी अपनी तैयारी में जुटा हुआ और यहाँ पर ये जो है जानकारी आ रही है निकलकर कि 50,000 जो है सैनिक यहाँ पर चाइना जो है इस क्षेत्र में डिप्लॉय करके रखेगा इन सर्दियों के मौसम में, ठीक है। तो पूरी तैयारी जो है चाइना ने कर रखी है कि वह भी जो है अपने पूरे क्षेत्र को यहाँ पर कवर कर सके, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर ये जो वीडियो था ये एंड होता है। हमारी जो क्लास का MPPSC course है इसे आप परचेस कर सकते हैं PSCADDA.com website पे जाकर। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम निष्कर्ष की बात करें फ्रेंड्स इस टॉपिक की, तो सिर्फ इतना सा है कि यहाँ पर इंडिया और चाइना के बीच जो गतिरोध अभी 4 महीनों से चला हुआ है, काफी समय हो चुका है, तो इसको लेकर अभी तक जो है बहुत सारी बैठकें हो चुकी हैं, परंतु कोई किसी प्रकार का कोई निर्णय नहीं हो पाया है। इसलिए यहाँ पर अभी कुछ अंदेशा नहीं हो सकता है कि आखिर कब तक ये गतिरोध समाप्त हो पाएगा, किस प्रकार से ये यहाँ पर कूटनीतिक तरीके से, रणनीतिक तरीके से यहाँ पर इसको आसानी से समाप्त किया जा सकेगा, इसकी अभी कोई विशेष जानकारी नहीं है। फिलहाल यहाँ पर इंडिया और चाइना दोनों ही डटे हुए हैं और अपने अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो इनका स्टेटमेंट है उन्हीं पर यहाँ पर खरे उतरे हुए हैं। तो फिलहाल ये है इस वीडियो का एंड। और यहाँ पर मैं जानना चाहूंगा कि आप इस ऑपरेशन के बारे में यहाँ पर इंडिया या चाइना के जो गतिरोध के बारे में क्या जो है थिंक रखते हैं, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया।